Hello friends, welcome to Kirat Brar. Kirat Brar में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको अनार का जूस निकालने के तरीके और इसके फ़ायदे बताएंगे और साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे आप कि आप अपने बच्चों को कितनी क्वांटिटी में ये जूस दे सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं कि जब आपका बच्चा छः महीने से ऊपर का हो जाए तो आप उसे सॉलिड फूड देना शुरू कर सकते हैं। सॉलिड फूड में आप उसे अनार का जूस दे सकते हैं। जब आपका बच्चा नौ से दस महीने का हो जाए तो आप उसे अनार भी खाने को दे सकते हैं। या जब आपका बच्चा दांत निकालने लग जाए तो तब भी आप उसे आधा अनार खाने को दे सकते हैं। जब आपका बच्चा सिक्स मंथ का हो तो तब आप उसे अनार जूस के रूप में ही दें। आपको जूस की क्वांटिटी एक से दो चम्मच ही रखनी है। धीरे धीरे आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। तो अब बात इसके फ़ायदों की कर लेते हैं। यह विटामिन रिच फ्रूट है। इसमें विटामिन बहुत ही अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। यह एंटीऑक्सीडेंट फ्रूट है, मतलब जब आपका बच्चा बीमार हो जाए तो तब यह उसे बीमारियों में लड़ने की ताकत प्रदान करता है। एक बात का आपको बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना होगा कि जब आपका बच्चा बीमार हो तो तब आपको उस कंडीशन में आपको अनार का जूस उसको नहीं देना है। हाँ, ये जूस बीमारियों को लड़ने की ताकत तो प्रदान करता है, पर ऐसा नहीं है कि आप बीमारी के टाइम भी उसको ये जूस देते रहें। इसमें पोटाशियम भी अच्छी मात्रा में होता है। यह हड्डियों को मजबूत करने में मदद करता है और शरीर में खून की कमी को पूरा करता है। यह प्रेगनेंसी में भी बहुत लाभ देता है। तो चलिए चलते हैं अनार का जूस बनाने की ओर। अगर आप जूस बड़ों के लिए निकाल रहे हैं तो आप मिक्सी या ग्राइंडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप जूस बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मैं आपको कुछ तरीके बता देती हूँ। आप इनमें से कोई भी तरीका अपना सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे। तो पहला है, आप एक पॉलीथीन में अनार डालकर उसे बेलन से प्रेस कर कर जूस निकाल सकते हैं। और दूसरे तरीके में अगर आपके घर पर नींबू निचोड़ने वाली है तो आप उससे भी अनार का जूस निकाल सकते हैं, जिस तरह हम नींबू का जूस निकालते हैं। और तीसरे तरीके में आप अनार को एक बाउल में डालकर उसको ग्लास की सहायता से प्रेस कर कर जूस निकाल सकते हैं। और चौथे तरीके में हम पोटैटो मैशर की सहायता से अनार का जूस निकाल सकते हैं। और पांचवें तरीके में हम अनार के दानों को पॉलीथीन में डालकर उसे हाथों की सहायता से दबाकर भी अनार का जूस निकाल सकते हैं।
अगर आप पॉलीथीन वाला तरीका अपना रही हैं तो आपको एक बात का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना होगा कि आपका पॉलीथीन बहुत ही अच्छे से साफ़ हो। तो अगर उसमें कोई कीटाणु लगा होगा तो वो जूस के ज़रिए आपके बेबी के पेट में जा सकता है, इसीलिए आपको आपको इस बात का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना होगा। और जो छेवां तरीका है उसमें मैं आपको अनार का जूस निकाल कर दिखाऊंगी कि आप अनार का जूस किस तरह से निकाल सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अनार का जूस निकालने की ओर। देखिए, हमें अनार का जूस निकालने के लिए एक अनार, एक बाउल और एक छुरी चाहिए। तो चलिए अब हम अनार को छील लेते हैं। सबसे पहले हम इसका ऊपर का हिस्सा काट देंगे और अब हम इसके साइड पर कट लगाएंगे और इसका एक कट बीच के हिस्से में भी लगा देंगे, जिससे कि इसके बीज आसानी से बाहर निकल आएंगे। सोच रहे होंगे कि अनार का कलर लाल नहीं है, पर मैं आपको बता दूं कि ये कुदरती तरीके से घर में ही पैदा किया हुआ अनार है। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। मैं हर रोज़ इसी अनार का अपने बेबी को जूस पिलाती हूँ।
अब हम अनार के सारे दाने एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो देखिए, हमने सारे दाने इस बाउल में निकाल लिए हैं। तो देखिए दोस्तों, एक अनार से इतने दाने निकले हैं। अब मैं आपको इसका जूस निकाल कर बताऊंगी। तो जूस निकालने के लिए हमें एक चम्मच की ज़रूरत पड़ेगी। अब हम चम्मच की सहायता से इसे इसी तरह दबाते रहेंगे। इसे अच्छी तरह से दबाना है ताकि इसका जूस अच्छे से निकल जाए।
आपको कुछ देर इसे इसी तरह अच्छे से दबाते रहना है। जब इसका जूस निकल जाए तब आप इसे एक अलग बर्तन में निकाल सकते हैं। तो देखिए, जूस निकलना शुरू हो गया है।
तो देखिए, अनार का जो जूस है वो अच्छे से निकल चुका है। अब हम इसे छन्नी की सहायता से एक अलग बर्तन में निकाल लेते हैं। अब हम इसे एक बार चम्मच से अच्छे से प्रेस कर देते हैं ताकि जो भी जूस इसमें हो वो अच्छे से नीचे गिर जाए। तो देखिए, अनार का जूस अच्छे से निकल चुका है। अब हम इसे अपने बेबी को पिला सकते हैं। तो कैसा लगा आपको आज का वीडियो, कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक और शेयर कीजिएगा। जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।